Hey guys welcome back to the channel SuperSonic. आज मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसे टॉपिक पे जिस पे आप लोगों की पिछले कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही है, काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है। मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाया था top ten train accidents in India, तो उसी पे मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए कि भाई पार्ट टू भी लेकर के आओ, हमें पार्ट टू भी देखना है। तो फाइनली आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ पार्ट टू। देखेंगे सारी की सारी चीज़ों के बारे में, जानेंगे कैसे ये रेल हादसे हो गए और कैसे ये एक्सीडेंट्स हो गए, क्या इन्हें रोका जा सकता था या फिर किसकी किसकी गलती की वजह से हुआ है। वैसे आपको नॉर्मली बता दूँ तो ये जितने भी एक्सीडेंट्स है काफ़ी बार ह्यूमन की वजह से हो गई हैं, काफ़ी बार बड़ी बड़ी चीज़ों को इग्नोर करने की वजह से हो गई हैं और काफ़ी बार अलग रीज़न से भी ये सारे के सारे एक्सीडेंट्स हुए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आई होप सो आप लोगों को वीडियो देख करके काफ़ी चीज़ें समझने को मिलेगी और आने वाले टाइम में मैं यही होप करूँगा कि जो रेलवे है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाए और ज़्यादा सेफ हो जाए अगर किसी को भी जर्नी करनी है। अब भाई ट्रेन में तो नॉर्मली आप सभी सफ़र करते होगे, बट आप में से कभी क्या किसी ने कोई ऐसी ट्रेजेडी उसके साथ हुई है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। मेरे साथ भी एक बार ऐसी सिचुएशन हुई थी जब मैं एक बार ट्रेन में जा रहा था और एकदम से नील गाय हमारी ट्रेन के सामने आ गई थी और उसका तो एकदम चीथड़ा उड़ा दिया था क्योंकि उस टाइम ट्रेन काफ़ी ज़्यादा स्पीड में चल रही थी, गिट्टी बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ उड़ रही थी। हमें तो लगा था कि भाई लगता है ट्रेन जो है वो डीरेल हो गई है। खैर अगर आप लोगों के साथ भी ऐसी कोई स्टोरी हुई है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर वन एक्सीडेंट के बारे में बात करते हैं जो कि बिहार में होता है। Train number one two four eight seven Jogbani Anand Vihar Seemanchal express जो कि डीरेल हो जाती है। ये एक्सीडेंट होता है तीन फरवरी 2019 में जब सीमांचल एक्सप्रेस हाजीपुर से गुजर रही होती है, एकदम से एक जोरदार आवाज़ आती है और देखते ही देखते सीमांचल एक्सप्रेस के नौ कोचेज जो हैं वो डीरेल हो जाते हैं। लगभग ये एक्सीडेंट होता है तीन बज के अट्ठावन मिनट हाजीपुर के आसपास में, जहां पर नौ लोगों की तो इस एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है और वहीं चौबीस लोग इंजर्ड भी हो जाते हैं। इसमें जो कोचेज डिरेल होते हैं वो S ten, S eight, S eleven और कुछ कोचेज जो हैं वो ए सी के भी रहते हैं। बाद में जब इस एक्सीडेंट की जांच कराई जाती है तो पता लगता है कि जो जो ट्रेन डीरेल होती है वो इस वजह से होती है क्योंकि जो ट्रैक रहता है वो टूट जाता है। इस ट्रैक के टूट जाने की वजह से ही जो सीमांचल एक्सप्रेस रहती है वो अपनी काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में हाजीपुर को क्रॉस कर रही होती है और ट्रैक के टूट जाने की वजह से ही ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट जो है वो हो जाता है। नेक्स्ट नंबर टू, ये एक्सीडेंट होता है मुजफ्फरनगर औरैया के पास में train number one triple two five Kaifiyat express जो कि डीरेल हो जाती है। तेईस अगस्त 2017 को ये एक्सीडेंट होता है जब कैफियत एक्सप्रेस एक डंपर को हिट कर देती है। होता क्या है, जो कैफियत एक्सप्रेस है वो रात के टाइम दो बज के चालीस मिनट पे अपनी फुल रफ्तार में अपनी डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ रही होती है, बट एक अनमैन्ड क्रॉसिंग पे एक डंपर जो है वो ट्रैक को क्रॉस करने की कोशिश करता है। इतने में ही सुपरफास्ट कैफियत एक्सप्रेस आकर के उस ट्रक को हिट कर देती है। नॉर्मली जो ये ट्रक रहता है ये वहीं का रहता है क्योंकि ट्रैक के आसपास में काम भी चल रहा होता है, मतलब न्यू लाइन्स बिछ रही होती हैं जिसके लिए ये ट्रक को यूज़ में लिया जाता है। खैर जो ट्रक ड्राइवर रहता है भाई उसकी तो ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है क्योंकि आप लोग इस एक्सीडेंट को देख करके खुद अच्छे से अंदाज़ा लगा सकते हो। जोरदार टक्कर के बाद जो कैफियत एक्सप्रेस है उसका इंजन और उसके साथ लगभग बारह कोचेज जो है वो डीरेल हो जाते हैं, जिसमें पांच एसी कोचेज रहते हैं, दो स्लीपर कोचेज रहते हैं और चार जो है जनरल कोचेज रहते हैं।
इस एक्सीडेंट में लगभग 70 से भी ज़्यादा लोग इंजर्ड हो जाते हैं। खैर, इसके अंदर किसी की डेथ होने की कोई भी वो नहीं आती, क्योंकि जितना बड़ा ये एक्सीडेंट था इसके अंदर मुझे लगता है कि डेथ के जो ज़्यादा बढ़ सकती थी।
काफ़ी
अभी एक्सीडेंट का जो मेन रीज़न रहता है वो सिर्फ और सिर्फ उस ट्रक ड्राइवर की वजह से होता है, वो नशे में रहता है या उसे क्या समझ में आता है। तो इसलिए मैं भी आपको हमेशा सजेशन देता हूँ भाई कि कभी भी आप अगर कार, बाइक किसी भी चीज़ को लेकर के जा रहे हो, स्पेशली जब आप ट्रैक को क्रॉस कर रहे हो ना, तो एक बार लेफ्ट राइट ज़रूर देख लो, क्योंकि क्योंकि ट्रेन इतनी ज़्यादा फास्ट होती है ना कि आपको पता भी नहीं लगेगा, झपकेगी और ट्रेन आपके पास में आ जाएगी।
पलक
नेक्स्ट नंबर थ्री, ये एक्सीडेंट होता है रायबरेली के हरचंदपुर के पास में ये एक्सीडेंट होता है। Train number one four double zero three जो कि न्यू फरक्का एक्सप्रेस होती है, ये एक्सीडेंट होता है 10 अक्टूबर 2018 में, जिसमें फरक्का एक्सप्रेस के लगभग 9 कोचेज जो हैं वो डीरेल हो जाते हैं और इस एक्सीडेंट में 10 से भी ज़्यादा लोगों की डेथ हो जाती है और 25 लोग जो हैं वो इंजर्ड हो जाते हैं।
ये एक्सीडेंट
एक्सीडेंट होता है लगभग सुबह के छः बजे, जब न्यू फरक्का एक्सप्रेस मालदा टाउन से न्यू दिल्ली की तरफ जा रही होती है।
जब
इसके इस ट्रेन के जितने भी कोचेज रहते हैं काफ़ी कोचेज पलट भी जाते हैं और जो इंजन रहता है उसको भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचता है। पहले तो शुरू शुरू में ये देखा जा रहा था कि ये कोई टेरर अटैक है जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा रेल हादसा हुआ। जब बाद में इस पे सीआरएस की टीम ने इन्वेस्टिगेशन करी तो कुछ और ही रीज़न निकल के आया।
बट
जो मेन रीज़न निकल के आया उसे सोच करके आप भी काफ़ी हैरान होंगे। यहाँ पर ये रीज़न निकल के आया है कि जो ट्रैक पॉइंट होता है उसके फेलियर की वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो गया। अब ट्रैक पॉइंट क्या होता है? ट्रैक पॉइंट बेसिकली वो होता है जब आप इंटरसेक्ट होते हैं तो वही डिसाइड करते हैं कि ट्रेन को किधर कौन सी डायरेक्शन में जाना है, लेफ्ट जाना है या राइट जाना है, जो भी डेस्टिनेशन उसकी रहती है।
ट्रैक
इसी फेलियर होने के बावजूद भी इस ट्रेन को ग्रीन सिग्नल दे दिया गया, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हुआ।
ट्रैक
बाद में जब इन सारी की सारी चीज़ें सब सामने आने लगी तो सीआरएस ने जो इंजीनियरिंग टीम थी, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट था, उनको ही पूरा का पूरा दोषी ठहराया। ये एक्सीडेंट इतना ज़्यादा भयंकर था कि आप लोगों को हर जगह इस ट्रेन का मलबा देखने को मिल ही रहा होगा। Next number four, train number one two nine eight seven Ajmer Sealdah express accident का शिकार हो जाती है 28 दिसंबर 2016 में, जहाँ पर इनके लगभग 15 कोचेज जो हैं वो डीरेल हो जाते हैं।
पर इस
होता क्या है, जब ये ट्रेन रूरा स्टेशन को क्रॉस कर रही होती है लगभग पाँच बज के बीस मिनट पे एकदम से एक जोरदार आवाज़ आती है और देखते ही देखते अजमेर सियालदा एक्सप्रेस के लगभग 15 जो कोचेज रहते हैं वो काफ़ी बुरी तरीके से डीरेल हो जाते हैं।
एकदम
इस एक्सीडेंट में लगभग 40 लोग से ज़्यादा इंजर्ड हो जाते हैं और दो लोगों की जो है वो डेथ हो जाती है। जब ये ट्रेन रूरा स्टेशन को क्रॉस कर रही होती है पाँच बज के बीस मिनट पे, एकदम से वो एक पुलिया को क्रॉस कर रही होती है और जो पुलिया रहती है वो टूट जाती है। लोगों के दिमाग में भी आ रहा होगा कि जब पुलिया इतनी कमज़ोर थी तो ट्रेन उसके ऊपर से गुजारी ही क्यों। तो यहाँ पर जो पुलिया थी वो कमज़ोर नहीं थी, यहाँ पर जो फॉल्ट था वो ट्रैक में था।
यहाँ पर
ट्रैक जो था वो फ्रैक्चर हो रखा था। जब जब ट्रेन उस ट्रैक से गुजरी तो उसके इंजन और इंजन के कम से कम पाँच छः बोगीज जो थी वो आराम से वहाँ से क्रॉस हो गई। लेकिन जैसे ही छठे सातवें की बारी आई तो जो जो फ्रैक्चर ट्रैक के अंदर था भाई वो टूटते टूटते इतना ज़्यादा टूट गया कि वो पूरा का पूरा एकदम दो हिस्सों में बट गया, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो गया। यहाँ पर ये एक्सीडेंट और भी खतरनाक हो सकता था। जिन डब्बों को आप लोग अभी नदी के एकदम सूखे किनारे पे देख रहे हो, सोचो उसमें पानी भरा रहता तो और कितना ज़्यादा बुरा हादसा ये हो सकता था। नेक्स्ट नंबर फाइव, ये एक्सीडेंट होता है भुवनेश्वर एक्सप्रेस का, जो कि आंध्र प्रदेश में होता है। इसमें नौ डब्बे जो हैं भुवनेश्वर एक्सप्रेस के डीरेल हो जाते हैं और ये एक्सीडेंट होता है कुन्नेरू लगभग ग्यारह बज के बीस मिनट पे।
इस एक्सीडेंट के अंदर लगभग 26 से भी ज़्यादा लोगों की डेथ हो जाती है और लगभग छप्पन लोगों से भी ज़्यादा इंजर्ड हो जाते हैं। ये एक्सीडेंट होता क्या है, जो ट्रेन रहती है वो अपनी पूरी स्पीड में भाई जा रही होती है अपनी डेस्टिनेशन की तरफ, बट एकदम से सडनली क्या होता है कि ट्रेन जो है वो डीरेल हो जाती है। और यहीं तक कहानी नहीं रुकती, डीरेल होने के बाद अलग ज़्यादा ज़ोरदार ये एक्सीडेंट होता है, काफ़ी तेज़ आवाज़ आती है और उसके बाद क्या होता है, जो ये ट्रेन डीरेल होती है साइड में खड़ी एक मालगाड़ी से भी जा करके भिड़ जाती है, जिसकी वजह से ये एक्सीडेंट और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है।
काफ़ी
यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो मालगाड़ी रहती है उसके भी कुछ बोगीज जो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहे होंगे। बाद जब स्थानीय लोगों को पता चलता है तो फटाफट से वो सबको इन्फॉर्म करते हैं, फिर एंबुलेंस गाड़ी वाड़ी सब कुछ आता है, जितने भी लोग घायल रहते हैं भाई उन्हें फटाफट से हॉस्पिटल लेके जाया जाता है। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो भाई चारों तरफ आप लोगों को मलबा ही मलबा देखने को मिल रहा होगा इस ट्रेन का। नेक्स्ट नंबर सिक्स, जबलपुर से दिल्ली निजामुद्दीन जाने वाली महाकौशल एक्सप्रेस जो कि 30 मार्च 2017 में एक्सीडेंट का शिकार हो जाती है। होता है जब ट्रेन अपने पूरी फुल स्पीड में लगभग रात के ढाई बजे जा रही होती है, जब वो महोबा रेलवे स्टेशन को क्रॉस करती है और उसके जस्ट दो मिनट बाद वो डीरेल हो जाती है।
जब वो
इस एक्सीडेंट में लगभग बावन से भी ज़्यादा लोग इंजर्ड हो जाते हैं और लगभग दस लोगों की जान चली जाती है। एक्सीडेंट के जो पीछे रीज़न रहता है वो ये रहता है कि जिस ट्रैक से ये ट्रेन गुजर रही होती है उस पर आज से कुछ टाइम पहले ही काम हुआ होता है, जिसकी वजह से जो ये ह्यूमन फॉल्ट की वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो जाता है। वहाँ के कर्मचारी रहते हैं उन्होंने उतने ध्यान से काम नहीं किया होता है, ट्रैक के कुछ नट्स बोल्ट जो रहते हैं वो लूज रह जाते हैं, जिसकी वजह से जो high speed super fast train है भाई वो यहाँ से गुजर रही होती है और जो ट्रैक है वो ट्रेन को संभाल नहीं पाते हैं, मतलब उसका वजन संभाल नहीं पाते क्योंकि उनके नट बोल्ट जो रहते हैं वो पहले ही ढीले हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो जाता है। यहाँ पर लगभग दो जनरल कोचेज और एक स्लीपर कोचेज जो है वो पूरी तरीके से डीरेल हो जाता है और भी कुछ कोचेज रहते हैं जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है।
और नुकसान
यहाँ पर कुछ आप इमेजेस भी देख सकते हो कितना ज़्यादा बुरा हाल है इस ट्रेन का। ट्रेन एक्सीडेंट को कितना ही रोकने की कोशिश कर लो लेकिन कहीं ना कहीं ट्रेन एक्सीडेंट जो है वो हो जाते हैं।
मतलब
आप लोगों का क्या मानना है, आप लोग भी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि मतलब ट्रेन एक्सीडेंट्स को कैसे रोका जा सकता है, कौन सी सेफ्टी चीज़ों को यूज़ करके। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर इंडिया के अंदर ट्रेन एक्सीडेंट्स रोकने हैं तो उसको कैसे रोका जा सकता है, अगर आप लोगों के दिमाग में कोई आइडिया है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। Next number seven, train number one two seven four one Vasco da Gama UP के चित्रकूट में इस गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है जो कि मनिकपुर के पास में होता है। लगभग तेरह कोचेज जो हैं वो इस ट्रेन के डीरेल हो जाते हैं, लगभग पाँच लोगों की डेथ हो जाती है और लगभग पंद्रह लोगों से भी ज़्यादा लोग इंजर्ड हो जाते हैं। ये ट्रेन का एक्सीडेंट जब होता है जब ये ट्रेन वेस्को से पटना जा रही होती है, लगभग चार बज के अट्ठारह मिनट पे ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट होने से लगभग पाँच से दस मिनट पहले ही ये प्लेटफॉर्म नंबर दो पर के आकर के रुकती है और वहाँ से जब चलती है तो उसी के कुछ दस पंद्रह मिनट बाद इस ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाता है, डीरेल हो जाती है, जिसकी वजह से जो उसके तेरह कोचेज रहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होते हैं।
इस
जितने भी यात्री रहते हैं वो उनमें काफ़ी ज़्यादा खौफ रहता है भाई, एकदम सुबह सुबह के टाइम में सब ऑलमोस्ट सो ही रहे होते हैं ट्रेन में और एकदम से ऐसी चीज़ हो जाए तो आप क्या ही करेंगे। बचाओ कि भाई टीम आती है फटाफट से, सारी के सारे जितने भी लोग यहाँ पर रहते हैं उनके लिए बस में या फिर दूसरी ट्रेनों का इंतजाम किया जाता है ताकि वो अपने डेस्टिनेशन की तरफ फटाफट से पहुँच जाए। नेक्स्ट नंबर एट, ये एक्सीडेंट होता है तप्ती गंगा एक्सप्रेस का जब छपरा से सूरत जा रही होती है।
नेक्स्ट।
Train number one nine zero.
046 जिसका एक्सीडेंट होता है 31 मार्च 2019 में। बलिया छपरा के आसपास में ये एक्सीडेंट होता है लगभग मॉर्निंग में नौ बज के चालीस मिनट पे, जब तप्ती गंगा एक्सप्रेस के लगभग तेरह कोचेज जो हैं वो डीरेल हो जाते हैं। इस एक्सीडेंट में लगभग चार लोगों के इंजर्ड होने की खबर रहती है और काफ़ी ज़्यादा जो यात्री रहते हैं वो परेशान हो जाते हैं। एकदम से काफ़ी लोग बताते हैं कि ट्रेन एकदम से जा रही होती है और एकदम से बहुत तेज़ आवाज़ आती है, जैसे कि जैसे कि ट्रेन डीरेल हो गई हो और एग्जैक्टली ट्रेन डीरेल ही होती है। इस ट्रेन में ज़्यादा लोग इंजर्ड नहीं होते क्योंकि जो ट्रेन रहती है उसकी स्पीड ज़्यादा नहीं रहती है, वो लगभग 40 या 50 की स्पीड पे ही चल रही होती है, जिससे एक्सीडेंट जो है वो उतना ज़्यादा भयानक नहीं होता। Next number nine, Rajya Rani express का ये एक्सीडेंट होता है जो कि 15 अप्रैल 2017 को होता है। जब ये ट्रेन मेरठ से लखनऊ की तरफ जा रही होती है तो रामपुर में जाकर के डीरेल हो जाती है। लगभग 15 लोग जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं। यह हादसा होता है लगभग आठ बज के पंद्रह मिनट पर जब जब ट्रेन रामपुर को क्रॉस कर रही होती है, वहीं पर जो है ट्रेन डीरेल हो जाती है, जिसकी वजह से ये एक्सीडेंट हो जाता है।
ट्रेन
आठ कोचेज जो रहते हैं इस ट्रेन के वो डीरेल हो जाते हैं। खैर इस एक्सीडेंट में भी ज़्यादा चोट नहीं आती लोगों को, क्योंकि इस ट्रेन की भी जो स्पीड रहती है बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रहती है, सिर्फ कुछ डिब्बे जो हैं वो पलट जाते हैं और ट्रेन जो है वो खड़ी हो जाती है। Next number ten, train number zero two three four zero six Guwahati Howrah special express जो कि 25 अगस्त 2021 में हादसे का शिकार हो जाती है। छह गाँव के आसपास में ये एक्सीडेंट होता है लगभग एक बज के तीस मिनट दोपहर के टाइम में, जहां पर चार कोचेज और एक पेंट्री कार जो है वो डीरेल हो जाती हैं। इस हादसे में किसी की भी जान नहीं जाती क्योंकि जिस टाइम पे ये एक्सीडेंट होता है उस टाइम पे भी ट्रेन की जो है स्पीड उतनी ज़्यादा नहीं रहती है और ये जो ट्रेन रहती है वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस कोचेज लेके चल रही होती है। मतलब आज के टाइम के जो बने हुए कोचेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा सेफ हैं जो पुराने वाले जो कोचेज आया करते थे उनसे। तो इसके अंदर आप लोगों को नए कोचेज देखने को मिलते हैं, इस वजह से यहाँ पर जो है पैसेंजर है उनकी भी जान जो है बचाई जा सकी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में। बाकी अगर आपको इसका थर्ड पार्ट चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं थर्ड पार्ट लाने की भी कोशिश करूंगा। और आप लोग ये चीज़ ज़रूर बताइएगा कि ट्रेन हादसों को कैसे टाला जा सकता है, कैसे कम से कम किया जा सकता है इंडिया के अंदर। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।